बोलिए shivshankar महादेव की जय। तो दोस्तों, आज मैं आया हूँ अमरकंटकेश्वर महादेव जी के मंदिर में और आज हम दर्शन करेंगे अमरकंटकेश्वर महादेव जी के ज्योतिर्लिंग के, जो एक बहुत ही शानदार ज्योतिर्लिंग है। आज तक का आपने ऐसा ज्योतिर्लिंग कहीं पर भी नहीं देखा होगा किसी भी शिव मंदिर में, तो आज उसके मैं दर्शन करवाने वाला हूँ। उससे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ पुस्तक रखी गई है ताकि उसके बारे में जानकारी हो सके। कुछ अन्य ग्रंथ भी रखे गए हैं, पूजन सामग्री भी रखी गई है यहाँ पर बेचने के लिए। सिंदूर जो टीका होता है वो यहाँ पर रखा गया है। गायत्री माता की जो छोटी सी तस्वीर है, एक छोटी नहीं थोड़ी बड़ी है लेकिन ठीक है, रखी गई है मंदिर में। यहाँ पर ये महाराज जी की कुछ तस्वीरें लगाई गई है और यहाँ पर ये छोटा सा चित्रण भी यहाँ पर रखा गया है। दो मंदिर बनाकर उसमें छोटे-छोटे जो अभी आपने ऊपर प्रखर प्रज्ञा और सदा प्रज्ञा नाम से दो पर तस्वीरें देखी, वही यहाँ पर स्थापित की गई है, सजल श्रद्धा और प्रखर प्रज्ञा। अब हम बालाजी महाराज के दर्शन करेंगे। देख सकते हैं आप बालाजी महाराज की जय हो। बालाजी महाराज की मूर्ति देख सकते हैं। यहाँ पर एक गदा भी पड़ी है बालाजी महाराज की, वो भी आप देख सकते हैं। ये जब रैली निकाली जाती है हिंदू समाज की, तब उसमें ये गदा लेके चलते हैं बालाजी जो बनते हैं। कोई भी कार्यक्रम होता है तो मंदिर में ये गदा उपयोग में आती है। एक गणेश जी की मूर्ति है जो भी यहाँ पर स्थापित है। जय हो गणेश जी महाराज की जय हो। लड्डू हाथ में लिए चतुर्भुज गणेश जी की मूर्ति जो है स्थापित है। ये यहाँ पर पूरी जो प्रार्थना है वो लिखी हुई है। ठंडे जल की व्यवस्था भी है। और यहाँ पर गर्भ संस्कार, जो महिलाओं में गर्भ धारण के समय जो गर्भ संस्कार होता है, वो यहाँ से आराम से वीडियो को रोक के आप पढ़ सकते हैं कि क्या आप जानते हैं, क्या आपको पता है गर्भ पुंसवन संस्कार जो है कब होता है, क्या होता है, उसके बारे में आप वीडियो रोक के पढ़ सकते हैं। अब हम दर्शन करेंगे अमरकंटकेश्वर महादेव जी के। तो ये वो ज्योतिर्लिंग है दोस्तों, देख सकते हैं पूरा गोल है, ऐसे नहीं कि इसको मतलब डायरेक्ट ही गोल वो ज्योतिर्लिंग यहाँ पर स्थापित किया हुआ है। पूरा ऊपर से नीचे देख सकते हैं काला गोल ज्योतिर्लिंग यहाँ पर स्थापित है। आ, चारों तरफ जो है शिव परिवार विराजमान है, नंदी जी सामने ज्योतिर्लिंग के विराजमान है। यहाँ पर कार्तिकेय भगवान की मूर्ति स्थापित है, गौरा माता यानी पार्वती माता की मूर्ति स्थापित है और इधर गणेश जी विराजमान है। तो आज के लिए बस इतना ही।